नमस्कार, आप देख रहे हैं टर्निंग पॉइंट और मैं हूं आपके साथ दिव्या सिंह। Kejriwal के चहेते और राज्यसभा से निलंबित राघव चड्ढा एक बार फिर से सुर्खियों में है, क्योंकि काफी वक्त से उनको लेकर जो सियासी ड्रामा चल रहा है, अब उसमें माफी मांगने के बाद राघव चड्ढा पहली बार राज्यसभा समिति के सामने पेश हुए। खुद को कट्टर ईमानदार की पार्टी से होने का दम भरने वाले राघव चड्ढा की अब बोलती बंद हो गई है, क्योंकि उन्होंने जो किया वो सरासर गलत है और ये बात राघव चड्ढा भी बखूबी जानते हैं। इसलिए सुप्रीम कोर्ट से फटकार लगने के बाद वो सीधा माफी मांगने के लिए पहुंच गए थे। राज्यसभा समिति के सामने पेश होने के दौरान राघव चड्ढा ने किस तरह से अपनी पक्ष रखा, पूरी बात और क्या-क्या हुआ राज्यसभा समिति के सामने, वो आपको हमारे इस खास शो टर्निंग पॉइंट में बताते हैं।
राघव चड्ढा की बढ़ेंगी मुश्किलें। राज्यसभा समिति के सामने हुए पेश। समिति के सामने गिड़गिड़ाए राघव। राघव को समिति ने लगाई फटकार।
आम आदमी पार्टी के सांसद और दिल्ली सीएम अरविंद Kejriwal के बहुत ही खास राघव चड्ढा 28 नवंबर को राज्यसभा की विशेषाधिकार समिति के सामने पेश हुए। इस दौरान उन्होंने सार्वजनिक रूप से की गई उन टिप्पणियों के लिए अपना पक्ष रखा जिसके लिए उनके खिलाफ विशेषाधिकार हनन की शिकायत की गई है। रिपोर्ट्स में ये दावा भी किया जा रहा है कि चड्ढा ने समिति के सामने माफी भी मांगी। राज्यसभा स्पीकर ने राघव चड्ढा को निलंबित किया है और उसके बाद आम आदमी पार्टी का ड्रामा शुरू हो गया, लेकिन कोर्ट ने सुप्रीम कोर्ट तक गलती सिर्फ राघव चड्ढा की निकली और आखिर में राघव चड्ढा को स्पीकर के सामने जाकर माफी मांगनी पड़ी। अब एक बार फिर से राघव चड्ढा ने राज्यसभा समिति के सामने माफी मांगी है। ये दावा कई रिपोर्ट्स में किया जा रहा है। इतना ही नहीं, राज्यसभा समिति के सामने पेश होने के बाद राघव चड्ढा ने सदस्यों से कहा कि उन्होंने इस मामले को लेकर राज्यसभा के सभापति JagdeepDhankhar से भी मुलाकात की थी। सूत्रों ने बताया कि राघव चड्ढा संसद भवन परिसर में हुई समिति की बैठक के दौरान उनके सामने आए। बहरहाल शिकायत पर अभी तक कोई फैसला नहीं किया गया है। राज्यसभा की विशेषाधिकार समिति आप नेता राघव चड्ढा के साथ ही कुछ सांसदों के खिलाफ विशेषाधिकार हनन की शिकायत की जांच कर रही है। समिति संजय सिंह और डेरेक ओब्रायन के खिलाफ शिकायतों की भी जांच कर रही है। सूत्रों ने बताया कि समिति ने चड्ढा से 7 नवंबर तक रिपोर्ट मांगी थी। चड्ढा और सिंह दोनों फिलहाल सदन से निलंबित हैं। दरअसल आपको बता दें कि राघव चड्ढा 11 अगस्त से निलंबित हैं, क्योंकि कुछ सांसदों, जिनमें से ज्यादातर सत्तारूढ़ भारतीय जनता पार्टी के हैं, उन्होंने उन पर उनकी सहमति के बिना एक प्रस्ताव में उनके नाम जोड़ने का आरोप लगाया था।
क्या है पूरा मामला?
दिल्ली सेवा बिल को रोकने में नाकाम रहने के बाद अब आम आदमी पार्टी को उस वक्त एक और झटका लगा जब पार्टी के राज्यसभा सांसद राघव चड्ढा को सस्पेंड कर दिया गया। वो तब तक सदन से निलंबित रहे जब तक privilege committee और उनके मामले की जांच नहीं हो जाती। यही नहीं, राघव चड्ढा से पहले राज्यसभा से इस सत्र के लिए सस्पेंड किए गए सांसद संजय सिंह को अगले सत्र के लिए भी निलंबित करने का फैसला किया गया। राज्यसभा के सभापति JagdeepDhankhar ने aap सांसद संजय सिंह को निलंबित करने की घोषणा की। उन्होंने कहा कि मुझे इस मामले को विशेषाधिकार समिति के पास भेजना ठीक लगता है। 24 जुलाई 2023 का निलंबन आदेश वर्तमान सत्र से आगे भी जारी रह सकता है, जब तक कि परिषद को विशेषाधिकार समिति की सिफारिश का लाभ नहीं मिल जाता। बाद में राघव चड्ढा ने खुद को सस्पेंडेड राज्यसभा सांसद कहते हुए वीडियो जारी किया। उच्च सदन में आम आदमी पार्टी के 10 सांसद हैं। मानसून सत्र के अंतिम दिन उच्च सदन में नेता सदन पीयूष गोयल ने राघव चड्ढा के नियमों का उल्लंघन कर बिना सहमति सदन की समिति में कई सदस्यों का नाम शामिल करने का मुद्दा उठा दिया। गोयल ने कहा कि कई सदस्यों की शिकायत से साफ है कि ये नियमों का उल्लंघन है। उस दिन व्हिप जारी हुआ था, ये प्रिविलेज का उल्लंघन है। कल को अगर सस्मित पात्रा का नाम दूसरी पार्टी के साथ जोड़ा जाता है तो उसके गंभीर परिणाम हो सकते हैं। कुल छह मेंबर परेशान काफी हुए और वे सभापति से अपने अधिकारों की रक्षा चाहते हैं। राघव चड्ढा बाहर जाकर भी गलत बयानबाजी देते रहे। पहले भी वो प्रेस में गलत बयान देते रहे थे कि उनके साथ ही संजय सिंह को सवाल पूछने की वजह से सस्पेंड किया गया। आखिर में अशोभनीय आचरण के आरोप में आम आदमी पार्टी के सदस्य राघव चड्ढा को विशेषाधिकार समिति की रिपोर्ट आने तक राज्यसभा से निलंबित किया गया। इससे संबंधित शिकायतों को राज्यसभा के सभापति JagdeepDhankhar ने विशेषाधिकार समिति के पास भेज दिया था। राज्यसभा के एक बुलेटिन में बताया गया था कि सभापति को उच्च सदन के सदस्य सस्मित पात्रा, एस फोगनॉन कोयनक, एम थम्बिरुई और नरहरि अमीन से शिकायतें मिली थी। इन शिकायतों में राघव चड्ढा पर बाकी बातों के साथ-साथ 7 अगस्त को एक प्रस्ताव पेश करके प्रक्रिया और कार्य संचालन के नियमों का उल्लंघन करते हुए उनकी सहमति के बिना उनके नाम शामिल करने का आरोप लगाया गया। चड्ढा ने राज्यसभा में राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली सरकार विधेयक 2023 को पारित कराने की प्रक्रिया के दौरान प्रवर समिति के गठन का प्रस्ताव दिया था और इस समिति में शिकायत करने वाले 4 सांसदों के नाम शामिल किए थे।
राघव चड्ढा ने दी चेतावनी।
आम आदमी पार्टी के नेता राघव चड्ढा को राज्यसभा से सस्पेंड कर दिया गया। निलंबित होने के बाद राघव चड्ढा ने एक वीडियो शूट कर केंद्र की भाजपा सरकार पर जमकर अटैक किया। करीब 4 मिनट के वीडियो में राघव चड्ढा ने कहा कि नमस्कार, मैं सस्पेंडेड राज्यसभा सांसद राघव चड्ढा। जी हां, मुझे राज्यसभा से सस्पेंड कर दिया गया है। मुझे क्यों निलंबित किया गया? मेरा क्या अपराध है? क्या मेरा ये अपराध है कि मैंने संसद में खड़े होकर दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी भाजपा के सबसे बड़े नेताओं से सवाल पूछ लिए? राघव चड्ढा ने आगे कहा कि क्या इन्हें ये दर्द सताता है कि कैसे ये 34 साल का युवा संसद में खड़ा होकर हमें ललकारता है? ये लोग बहुत शक्तिशाली लोग हैं, ये किसी भी हद तक जा सकते हैं। इसी मानसून सत्र में आपके 3 सांसदों को भी सस्पेंड किया गया है। मैं भगत सिंह की धरती से आता हूं, पूरी मजबूती से अपना पक्ष रखूंगा। भाजपा के लोग जिस तरह राहुल गांधी की सदस्यता ले सकते हैं, कल को ये आपके किसी भी सांसद की सदस्यता रद्द कर सकते हैं, ये जो चाहे कर सकते हैं। वीडियो में राघव चड्ढा ने कहा कि जिस अपराध के लिए मुझे दोषी ठहराया गया है वो तो किसी रूल बुक में लिखा ही नहीं है। भाजपा के लोग कह रहे हैं कि मैंने सिग्नेचर कर किसी संसद के सदन में जमा करा दिए। सत्य ये है कि किसी भी सांसद को एक समिति के नाम प्रस्तावित करने की छूट होती है। इनमें किसी भी लिखित सहमति या सिग्नेचर की जरूरत नहीं पड़ती। आपको बस नाम देने होते हैं और किसी को अगर आपत्ति है तो वो अपना नाम वापस भी ले सकता है। कहीं पर भी सिग्नेचर लिए जाते हैं ना हमने जमा कराए। इसके बाद राघव चड्ढा ने चेतावनी देते हुए कहा कि लेकिन इन लोगों को एक मौका मिल गया है मुझ पर कीचड़ उछालने का। मैं आपकी इन चुनौतियों से डरता नहीं हूं, अंत तक आपसे लड़ाई लड़ता रहूंगा।
राघव चड्ढा ने मांगी माफी।
राज्यसभा से निलंबन के खिलाफ aap सांसद राघव चड्ढा की सुप्रीम कोर्ट में याचिका पर सुनवाई 1 दिसंबर को होगी। दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट के निर्देश के बाद चड्ढा ने उपराष्ट्रपति और राज्यसभा सभापति JagdeepDhankhar से अपने बर्ताव पर बिना शर्त माफी भी मांग ली है। सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने कोर्ट को बताया कि कोर्ट के निर्देश के मुताबिक राघव चड्ढा की राज्यसभा सभापति से मुलाकात हुई। इस दिशा में कुछ प्रगति हुई है। हो सकता है कि राघव चड्ढा को अभी संसद की Privilege Committee के सामने पेश होना पड़े। बेहतर होगा कि कोर्ट सुनवाई टाल दे। इसके बाद कोर्ट ने सुनवाई 1 दिसंबर के लिए टाल दी। दरअसल पिछली सुनवाई में कोर्ट ने राघव चड्ढा से कहा था कि वह राज्यसभा सभापति से मिलकर उनसे बिना शर्त माफी मांगे। कोर्ट ने उम्मीद जताई थी कि राज्यसभा के लिए पहली बार निर्वाचित चड्ढा की गलती और क्षमा याचना पर राज्यसभा के सभापति और देश के उपराष्ट्रपति राघव चड्ढा का निलंबन खत्म करने पर सहानुभूतिपूर्ण तरीके से विचार करेंगे। इससे राघव का निलंबन खत्म होने का रास्ता निकल सकता है। अब देखना होगा कि राज्यसभा समिति के सामने पेश होने के बाद सुप्रीम कोर्ट में जो 1 दिसंबर को सुनवाई होनी है उसमें राघव चड्ढा को राहत मिलती है या फिर नहीं। टर्निंग पॉइंट में फिलहाल के लिए इतना ही। बाकी खबरों के लिए आप देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।
हमारे व्रत, हमारी परीक्षा, लक्ष्य तक पहुंचने की हमारी संयमित प्रतीक्षा। हमारे छठ से और हमारे हठ से पूरी दुनिया वाकिफ है। हमें विकल्प पर नहीं, अपने दृढ़ संकल्प पर अटूट विश्वास है, क्योंकि हार हम मानेंगे नहीं और विपरीत परिस्थितियों पर प्रहार हम छोड़ेंगे नहीं, जब तक हमारी जीत सुनिश्चित नहीं हो जाती, क्योंकि हम बिहार से हैं।
Capital TV पर मैं अमित प्रकाश लेकर आ रहा हूं बिहार पर एक ब्रांड न्यू स्पेशल शो, हम बिहार से हैं।